इस नर्सरी में आपको flowering plant की बहुत सारी different varieties मिल जाती है जो कि आप buy कर सकते हो just around 20 रुपीज इनके पास में आपको indo plant मिल जाते है 50 रुपीज में, succulent plant मिल जाते है 100 रुपीज में इनके पास में आपको herbal plant भी मिल जाते है, ceramic pot 80 रुपीज में, plastic pot 20 रुपीज में इनके पास में और भी बहुत सारी different varieties है plants की जो कि आप बहुती ज़्यादा affordable price में यहाँ से buy कर सकते हो यह एक बहुती बड़ी सी नरसरी है तो आज हम इसे visit करने वाले चलिए तो इस नरसरी को visit करते हैं और देखते हैं कौन से plants का collection है इनके पास friends आज हमें new श्री बालाजी नरसरी में जो कि एक बहुत बड़ी नरसरी है और इनके पास में बहुत सारा plants का collection है one by one सभी हम देखेंगे पर इनके पास में flowering plant का भी कुछ बहुती प्यारा सा collection है जो कि flowering plant lovers के लिए आज के जो visit है वो बहुती बड़ी आसे होने वाली है इसी के साथ में इनके पास में और भी बहुत सारा plants का collection है जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो अंदर में ये बहुत बड़ी नरसरी है जैसे आप अंदर जाते है तो आपको इंडो plants और बड़े साइस के plants का collection देखने को मिलता है उसी के साथ में इनके पास में plant रखने के लिए pots भी मिल जाते हैं इसमें कि आपको plastic and ceramic pots मिल जाते हैं इस ingonium का plant है जो कि आप buy कर सकते हो just in 50 रुपीज यह बहुत ही बढ़िया सा इंडो plant है ingonium plant में और भी बहुत सारी different varieties है इनके पास में जो भी आपको पसंद आती है आपको buy कर सकते हो money plant की golden variety आपको मिलेगी just in 50 रुपीज यह बहुत है जो प्लांट है यह agronima plant की variety है one of the best indoor plant आपको मिलेगा just in 50 रुपीज वो भी pot के साथ all over Mumbai में आपको यह plant 50 रुपीज में pot के साथ में कहीं नहीं मिलेगा इससे ज्यादा affordable price में आपको कुछ भी नहीं मिलेगा यह एक बहुत ही अच्छी सी डील है और यह वाला जो प्लांट है जेट प्लांट है आपको मिलेगा 50 रुपीज में इसको भी आप इंडोर रख सकते हो यह nursery के owner है इनका नाम है करन सिंग इनकी जो nursery है उसका नाम है नियूश्री बालाजी nursery यह जो nursery है वो जुहू में है मुंबई में अगर इनके हाँ का plant का collection आपको पसंद आता है तो आप directly उनके nursery को visit कर सकते हो otherwise इनका mobile number भी दिया है उस पर भी आप directly contact कर सकते हो अगर आपको plant के related कुछ भी पूछना है जैसिक availability के बारे में उनके plant के price के बारे में तो आप उनको whatsapp पे message drop कर सकते हो ceramic pot का भी इनके पास में बहुत सारा collection है ceramic pot का जो price है वो start होते just from 80 rupees यह वाले जो pots है यह आप 80 rupees से हाँ से buy कर सकते हो जो की different shape and size में आपको मिल जाएगे ceramic pot में यह वाली जो varieties है यह आप 100 rupees से यहाँ से buy कर सकोगे थोड़ा size बढ़ा होने के वज़े से इसका price जो है वो बढ़ गया है इनके पास में आपको plastic के pots भी मिल जाते हैं जिसका price start होता है just from 20 rupees इसमें भी बहुत सारी different colors है इनके पास में जो भी आपको पसंद आते हैं आप वो यहाँ से buy कर सकते हो इनके पास में plastic के hook pot different colors में मिलते है succulent plant के बहुत ही प्यारी सी varieties आप यहाँ से buy कर सकते हो 100 rupees में वो भी plastic pot के साथ में किसी को gift वगर देने के लिए बहुत ही अच्छे से plant से ही है succulent के plant succulent के plant इनके पास में ceramic pot में बना के भी मिल जाते हैं अगर आपको directly ceramic pot के साथ में चीए तो वो भी इनके पास में मिल जाते हैं देख सकते हो आप कितनी प्यारे दिख रहे हैं ceramic pot के साथ में ceramic pot के साथ में succulent plant का जो combination है वो दिखने में बहुत ही unique और बहुत ही प्यारा दिखता है succulent plant के बारे में एक ही बात आप ध्यान में रखिए इसको कभी भी over watering आपको नहीं करना है otherwise आपका जो plant है वो date भी हो सकता है यह वला जो plant है यह डाइंतर्स के plants है जो कि एक बहुती बढ़िया सा flowering plant है seasonal flowering plant आपको मिलेगा bag में 20 रुपीज में अगर आप इसको pot के साथ में buy करना चाहते हो यहां से तो आपको मिलेगा 50 रुपीज में इस plant से अगर आप अच्छा सा flowering लेना चाहते हो तो इसको आपको bright light देना होगा एक दो घंटे का sunlight भी मिलेगा तो भी यह आपको बहुती बढ़िया सा flowering देगा जीनिया के plants भी एक बहुती बढ़िया से seasonal flowering plant है आपको इसमें बहुत सारा color options भी मिल जाता है यह अगर आप बैक के साथ में बाई करोगे तो आपको मिल लगा 20 रुपीज में, pot के साथ में आपको मिलता है 50 रुपीज में यूफोबिया के plants जो कि एक बहुती बढ़िया से permanent flowering plant है याने 12 months आपको ऐसे ही flowers देते रहेंगे ये एक plant आपको मिलता है 100 रुपीज में वो भी pot के साथ में इस plant को बाई करना है याने one time investment है बहुती hardy plant है कोई भी type के soil में लगा दीजिए और इसको थोड़ा सा दूप दीजिए तो ऐसे ही है flowers आपको मिलते रहेंगे सबसे छोटे flowering plant याने कूफिया के plants जो कि आपको मिल जाते है यहाँ पे 120 रुपीज में वो भी pot के साथ में ये एक dwarf variety है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा flowering देखने को मिलता है और plant छोटा ही होता है ये जो प्लांट है ये garden के लिए नहीं बने है ये gallery के लिए बने है gallery में रखने से आपको इनके flowers भी दिखेंगे और दिखने में भी बहुत बढ़िया सा दिखता है ये plant ये जो प्लांट है ये पेंटर्स के plant से जो कि एक permanent flowering plant है आपको मिल जाते है 75 रुपीज में वो भी pot के साथ में ये जो plant है ये plant आप कहीं पे भी लगा सकते हो चोटे से कुंडी में बड़े कुंडी में otherwise आपके garden में भी लगा सकते हो ये plant बड़े से बड़ा और dwarf varieties चोटी सी चोटी रहती है और उनको बहुत ही बढ़िया सा flowering होता है 70 प्लांट का भी बहुत ही प्यारा था collection इनके पास में जो की बहुत सारे different colors में आपको देखने को मिल जाता है जो color आपको पसंद आता है आप वो यहाँ से buy कर सकते हो 70 के जो plant से वो एक seasonal flowering plant है इनको flowering जो है सिफ winter में होता है और plant जो है वो 12 months रहता है 70 के जो plants है सबसे best winter flowering plants है winter में इससे अच्छा flowering किसी भी plant में नहीं होता है यह अगर आप plants यहाँ से buy करना चाहोगे तो bag में 30 में मिलेगा pot में 100 रुपीज में another best permanent flowering plant आपको मिलता है 250 रुपीज में वो भी pot के साथ में यह टिकोमा के plants है बट यह dwarf variety है उसके वज़े से इसका जो price है वो थोड़ा ज्यादा है यह pot के साथ में मिल रहा है आपको इसमें भी आपको two different varieties मिलती है इनके पास में जो भी आपको पसंद आते हैं आप वो यहाँ से buy कर सकते हो टिकोमा प्लांट की जो normal वाली varieties आती है वो बहुत जादा बड़ी होती है उसके वज़े से आपको उसको garden में बगर ही लगाना होगा लेकिन यह वाली जो dwarf varieties है यह आ प्लावरिंग प्लांट में वह भी पॉट के साथ में यह ऐसा फ्लावरिंग प्लांट है सीजनल का जिसमें बहुती बड़ा सा फ्लावर लगता है प्लावरिंग प्लांट का राजा यानि रोज के प्लांट भी इनके पास में मिल जाते हैं छोटे वाले अगर प्लांट लोगे तो आपको मिलेगा 50 रुपीज में बड़े प्लांट आपको मिल जाते हैं 100 रुपीज में इनके पास में रोज में भी बहुत सारी डिफरेंट varieties available है rose के plant से आपको ज़्यादा से ज़्यादा अगर flowering लेना है तो आपको इसको bright light provide करना पड़ेगा उसी की साथ में आपको regularly fertilizer इसको provide करना पड़ेगा fertilizer में आप उसे किसी भी type का fertilizer provide कर सकते हो organic fertilizer based रहेगा और chemical fertilizer अगर देते हो तो बहुत कम quantity में दीजिए तब भी वो effective होगा impatient के भी plants इनके पास में available है जो कि बहुत सारे different colors में इनके पास में और आप buy कर सकते 150 रुपीज में वो भी pot के साथ में ये ऐसे वाले plants है जो कि कम light वाले area में रह के भी आपको flowers देगे जनरली होता है कि flowering plants जो है bright light मिलने के बाद में ही आप अच्छा सा flowering देते बट इन plants की खासियत है कि कम light वाले area में भी आपको बहुत अच्छा सा flowering देगे Mumbai में ये plants बहुत अच्छे से चलेंगे gallery में रख दीजे इसे बहुत सारा flowering होगा ये वाला जो plant है ये जर्बेरा प्लांट के varieties है चोटा वाला प्लांट मिलेगा आपको 100 रुपीज में और बड़ा वाला मिलेगा 200 रुपीज में जर्बेरा प्लांट की भी बहुत सारी different varieties है इनके पास में different colors में देख सकते हो ये pink color और तो बहुती प्यारा दिख रहा है कलंचू plant की भी बहुती प्यारे सी varieties है इनके पास में छोटे साइज में आपको प्लांट 75 रुपीज में मिल जाता है वो भी pot के साथ में और बड़े साइज में आपको मिलेगा 150 रुपीज में ये भी ऐसे plants है जो कि कम light वाले एरिया में रहके भी आपको बहुती बढ़िया सा flowering देगे ये jasmine plant की varieties है आपको छोटा plant मिलेगा 50 रुपीज में बड़ा वाला 150 रुपीज में इसको bright light की requirement होती है तब ही अच्छा सा flowering होता है ये एकजोरा plant की dwarf varieties है जिसमें की plant छोटा ही होता है और उसमें बहुत ज़्यादा flowering होता है बहुत ज़्यादा famous variety है सिंगापूर वाली ये plant आपको मिलेगा 200 रुपीज में pot के साथ में इसमें भी different color options आपको मिलते हैं और थोड़ी different varieties भी इनके पास में एकजोरा में एकजोरा plant की जो miniature varieties होती है जैसे की ये आपको 50 रुपीज से मिल जाती है plant अगर छोटा होगा तो 50 रुपीज में अगर बड़ा होगा तो उसके according उसके जो price है वो change हो जाते है market में बहुती कम indoor flowering plants है उसमें से एक है Anthurium के plants जो की आपको बहुती बड़ी आसा flower देते है red color में इसमें भी इसके पास में बहुत सारी different varieties है जैसे की ये वाली आपको मिलेगे 250 रुपीज से पॉन सूटिय प्लांट की भी बहुत सारी different colors में इनके पास में varieties है वेले जो की आप बाय कर सकते हो just from 200 रुपीज वो भी pot के साथ में पॉन सूटिय प्लांट को आपको semi shade में grow करना होगा अगर आप धूप में रखोगे तो इनके पत्ते जल जाएगे अगर आप इसको indoor में रखोगे तो इनके जो पत्ते उनके color green हो जाएगे इनके पास में आपको herbal plant के भी बहुत सारी different varieties मिल जाती है जैसी कि रोजमेरी plant आपको मिल जाएगा 50 रुपीज में इनके पास में आपको पुदी ना के भी plants मिल जाएगे जो कि आप 50 रुपीज से इनके पास से buy कर सकते हो जो कि बहुत ज्यादा different परपर्दस के लिए आप use कर सकते हो यह वाला जो plant यह अजवाईन का plant है जो कि आप same rate में याने 50 रुपीज में इनके पास से buy कर सकते हो इनके पास में आपको curry tree भी मिल जाता है 50 रुपीज में pot के साथ इनके पास में आपको basil plant भी मिल जाता है जो कि आप 30 रुपीज से यहाँ से buy कर सकते हो इनके पास में आपको lemon grass भी मिल जाता है जो कि आप tea बनाने के लिए use कर सकते हो just in 50 रुपीस वो भी pot के साथ इनके पास में insulin का भी plant मिल जाता है जो कि आप 50 रुपीस से यहां से बाइ कर सकते हो pot के साथ में अच्छा का सा बड़ा plant है यह diabetes control करने के लिए इन plant का use किया जाता है इनके पास में आपको parsley and celery plant भी मिल जाते है जो कि आप 50 रुपीस से यहां से बाइ कर सकते हो आपके यहां पे अगर थोड़ा सा bright light आता है तो वो आप इन plants को लगा सकते हो और daily purpose में use के लिए ला सकते हो इनके पास में आपको hanging plants भी मिल जाते है जो कि आप बाइ कर सकते हो 150 रुपीस से इसमें भी बहुत सारी different varieties ही इनके पास में जो भी आपको पसंद आती है आप वो बाइ कर सकते हो money plant and firm plant की जो varieties है आप semi shade में otherwise indoor में भी ग्रो कर सकते हो यह बहुत ही अच्छे से ग्रो होते है plants यह bamboo palm है जो कि एक बहुत ही बढ़ी असा इंडो plant है आपको यह plant मिल जाते है 150 रुपीस में वो भी pot के साथ में यह बहुत ही अच्छी सी deal है क्योंकि अगर आप बाहर में buy करने जाओगे तो आपको मिलेगा 200 रुपीस में यह plant छोटा ही होता है उसके वज़े से बहुत सार लोग इसे घर के अंदर भी रखते है ड्रेसीना plant की gold dust वाली variety है जो कि आप 100 रुपीस से यहाँ से buy कर सकते हो छोटा वाला plant आपको 100 रुपीस में मिलेगा और बड़ा वाला plant रहेगा तो आपको मिलेगा 200 रुपीस में वो भी pot के साथ में semi shed में grow करने के लिए बनाया है यह plant यह वाली जो है यह syngonium plant की miniature variety है आप यहाँ से buy कर सकते हो बहुत ही affordable price में aglonium plant की और भी बहुत सारी different varieties है इनके पास में जो कि आप 200 रुपीस से 400 रुपीस के रेंड में यहाँ से buy कर सकते हो petra croton के जो plant से आप यहाँ से buy कर सकते हो 100 रुपीस से semi shade में grow करने के लिए one of the best plant है यह और यह earlya plant की variety है जो कि एक plant बाय कर सकते हो 100 रुपीस में वो भी pot के साथ जनवडूप के plant भी आप यहाँ से 100 to 150 के रेंड में बाय कर सकते हो प्लान्ट है फिले रेंडरोन मूनलाइट प्लान्ट है आपको मिल लगा 250 रुपीस के रेंज से ऐसा इंडरो प्लान्ट जो कि आपको 2024 को इन्टो 7 ऊक्सिजन देता है यह नासा ने हरेकमेंड किया है स्नेक प्लान्ट आपको मिल जाते है हाँ से 100 रुपीस से यह कैलेची के प्लान्ट से जो कि एक बहुती बढ़ Haspoint को मिलेगा 200 रुपीस के रेंज से अरलिया दुर्पर फ्लाइज की है विराइटीज आपको yen्डीड और रुपीज से मिल जाती प्डूट के साथ मेरन यह वाला जो प्लाइजFire Seamishade में ग्रों करने के लिए बहुत नीज बढ़ा सा प्लाइंड दोर में ग्रो करोगे तो आपको बहुती बढ़िया सा रिजल्ट मिलेगा 50 रुपिस में छोटा मिल जाता… अंडेड रुपिस में बड़ा। है यह टेबर पाम है जो कि एक प्लान्ट मिलेगा आपको 1फिप्टी रुपिस से चोटा वला बडा वला मिलेगा फ är हौंडे जो कि एक बहुती बढ़िया सा इंडो प्लांट है, आपको मिल जाता है 100 उपीज से, मिडियम साइज में अगर आपको कोई प्लांट बाइ करने हैं, तो इनके पास में वो भी है, ड्रेसिना प्लांट में वराइटीज है, पाम ट्री की वराइटीज है, स्नेक प्लांट से अवेलेबल है, इन प्लांट के जो प्राइजे से वो डारेक्ली आप उनसे कॉंटक करके पूछ सकते हो, और इनके पास में कुछ यूनिक प्लांट भी है, जैसे कि मैंने बोला था, तो ये वाली फ़र्म प्लांट की वराइटी है, आज तक ये वाली वराइटीज नहीं देखी दो, बड़े साइज में भी प्लांट से अवेलेबल है इनके पास में, और भी वराइटीज है, जैसे कि ये चाइनल डॉल प्लांट है, आपको मिलेगा 350 रुपीज से छोटा प्लांट, पाम ट्रिक की बहुत यूनिक वराइटी, ट्रेवलर्स पाम, आपको मिलेगा 350 रुपीज से छोटा प्लांट, आपको ये वाली वेराइटीज मॉल में वगरे दिखेगी जहाँ पर ये बहुत ही अच्छे से ग्रो होते है इंडोर में और ये वाली जो प्लांट से पैरेडाइस प्लांट की वेराइटीज है आपको 600 रुपीज से एक प्लांट मिलेगा इंडोर में ग्रो होने वाली बड़ी वराइटी है ये वाली और ये वाले जो प्लांट है सॉंग ओफ इंडिया का प्लांट है छोटा वाला 100 में मिलेगा लेकिन ये वाला जो बड़ा प्लांट है आपको मिलेगा 2500 रुपीज में वो भी पॉट के साथ पेटर क्रोटॉन जो कि आप सेमी शेड में ग्रो कर सकते हो आपको मिलेगा 100 रुपीज में वो भी पॉट के साथ में प्रिवियसली भी हमने दिखाया था इसको आउटडोर में रखने के लिए आपको विद्धे का प्लांट भी मिल जाएगा इनके पास में जो कि आप प्लांट भाई कर सकते हो 80 रुपीज से इनके पास में आपको क्रिस्मस ट्री का प्लांट भी मिल जाता है जो कि छोटा वाला प्लांट आप 150 रुपीज से यहां से भाई कर सकते हो आपको मिलेगा 750 रुपीज में पॉट के साथ में मॉस्टेरा प्लांट की भी वराइटीज है इनके पास में जो आप 400-500 रुपीज में बाई कर सकते हो ड्रेसिन प्लांट की ये वाली वराइटीज देखिए कलर फूल पूरी आपको मिलेगा just in 150 रुपीज वो भी पॉट के साथ में ये वाला मॉस्टेरा का प्लांट आपको मिलेगा 2000 रुपीज में अच्छा का सा भरा हुआ प्लांट है टाइपर प्लांट की बड़ी वराइटीज आपको 1200 रुपीज में मिलेगी सब फ्रेंट्स इनके पास में ऐसे ही बहुत सारे डिफरेंट वराइटीज के प्लांट से सभी कवर करना मुश्किल है करके में में जो प्लांट से वो मैंने शो करनी की कोशिश की है अगर आपको इनकी हाँ के प्लांट का कलेक्शन पसंद आया तो इनके नसरी को आप विजीट कर सकते हो करन जी, हूम डिलिवरी प्रोवाइड करते हैं बच उनकी कुछ कंडिशन से, जो कि मैं आपको बताता हूँ अगर आप जोहू से हो, तो आपको हूँ डिलिवरी फری मिल जाएगी बड़ मिनिमम आपको 2,000 रुपीज का परचेस करना होगा अगर आप मुंबय में कही पे भी रहते हो, तो आपको 2,000 रुपीज का परचेस करना होगा और आपको जो delivery charges है वो pay करना होगा उपर में जो circle दिया है उस पे click किजिए और Fishes and Plants चैनल को subscribe किजिए सो ऐसे ही कुछ नएने वीडियो देखने के लिए देखते रही है Fishes and Plants मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई नरसरी के साथ में